omshanti. सत्रह अक्टूबर की शुरू में सबका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि कोई भी बात कल्याण की भावना से देखने और सुनने वाले परदर्शन मुक्त भवा। किसी भी बात में कल्याण है, अगर हम इस चीज़ को गांठ मान लें तो कोई कैसी भी बात करे, कितना भी नुकसान दे, कितना भी हमारी बदनामी करे, निंदा करे, हमें परदर्शन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मतलब कि उसने ऐसे क्यों कहा, उसने ऐसे क्यों बोला, वो अपने आप को क्या समझती है, समझता है। ये दर्शन इस प्रकार का मन के अंदर उसके प्रति भाव रखना, बार बार उसके बारे में सोचना, तीसरे नेत्र में उसकी छवि बनना बार बार, जब उसके बारे में सोचो कि छवि बनती है ना इस व्यक्ति की, वो सीन बार बार दोहराना, ये नहीं होगा। जितना संगठन बड़ा होता है, होता जाता है, बातें भी उतनी बड़ी होंगी। लेकिन अपनी सेफ्टी तब है जब देखते हुए ना देखें। बहुत बड़ा संगठन है, हर प्रकार की आत्माओं के संस्कार होते हैं। चाहे आप माउंट आबू चले जाएँ, मधुबन में, चाहे आप किसी सेंटर में चले जाएँ, किसी बड़ी सेवा में चले जाएँ, हर एक आत्मा के अलग अलग तौर तरीके हैं, संस्कार हैं, जो कि बाहर इमर्ज होते हैं, फिर मर्ज होते हैं, फिर इमर्ज होते हैं। किसी के अच्छे संस्कार इमर्ज हो रहे होते हैं, किसी के बुरे संस्कार इमर्ज हो रहे होते हैं। वो सारे मशीनरी चल रही है, हिसाब किताब चुक्त हो रहे हैं। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं देखते हुए ना देखें, सुनते हुए ना सुने। किसी ने कुछ गलत बोला, सुनते हुए ना सुने, क्योंकि वो आत्मा अपना ड्रामा में पार्ट बजा रही है, अपना नूंद बज कर रही है, अपना ड्रामा में पार्ट रोल फिक्स कर रही है। अपने स्वचिंतन में रहें कि मुझे क्या सोचना है, मुझे क्या बोलना है, मुझे क्या कर्तव्य करना है, मुझे उस पर फोकस करना है, दूसरी आत्मा पर नहीं। स्वचिंतन करने वाली आत्मा परदर्शन से मुक्त हो जाती है। जब हम स्वचिंतन, परमात्मा ने हमें बताया था वरदान में, स्वचिंतन का अर्थ है कि अपने अंदर की कोई कमी कमजोरी है, सूक्ष्म छोटी बड़ी, उसको हमें निकालना है, पहचानना है, निकालना है, उसको परिवर्तन करना है। यह है स्वचिंतन। अगर किसी कारण से सुनना पड़ता है, आप खड़े हैं, आपको बुलाया जा रहा है, ऐसी बात हुई थी, वैसी बात हुई थी, क्या आपको पता है, सुनना पड़ रहा है आपको, अपने आप को जिम्मेवार समझते हो तो पहले अपनी ब्रेक को पावरफुल बनाओ कि वहाँ पे बात हुई, सुना, लेकिन जैसे ही वहाँ से किनारा हुए, बाहर निकले, उस सिचुएशन से बाहर गए, फुल स्टॉप, पावरफुल ब्रेक। देखा, सुना, जहाँ तक हो सका कल्याण किया और फुल स्टॉप। जितना हो सका उसको परिवर्तन करने की कोशिश करी आपने, औरों का नज़रिया चेंज करने की कोशिश करी, गलती में भी, नेगेटिव में भी पॉजिटिव दिखाने की कोशिश करी, जहाँ तक हो सके किया और फुल स्टॉप। फिर ये नहीं बोलना है कि मैंने तो इतना ट्राई किया उनको समझाने का, ये लोग ऐसे ही हैं, ये तो समझते नहीं हैं, इतना थोड़ा नेगेटिव लेना चाहिए, वो भाई जी ने ऐसे, ये बहन ने ऐसे, उसने ऐसे, वो ब्रदर ने ऐसे, सिस्टर ने ऐसे, या वो बॉस ने ऐसे, इसने ऐसे, ना, फुल स्टॉप। अपनी महिमा नहीं करनी वहाँ पर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये ज्ञान हर सिचुएशन में, हर परिस्थिति में यूज़ हो सकता है। omshanti.